हम तोड़ा आगे बढ़े हैं सर्दी खासी जुकाम ये तीनों एकी फैमिली की डिसीज है और इनकी मेडिसिन भी लग दग एकी है क्या क्या मेडिसिन है इसके लिए अपने रसोई में सबसे अच्छी मेडिसिन है अपने रसोई में अद्रक अद्रक कोई दूसरे नाम में सोट कहते हैं अद्रक सूख जाता है तो सोट हो जाता है अद्रक सूख जाता है तो सोट हो जाता है तो अद्रक या सोट इसकी बेस्ट मेडिसिन है दूसरी बेस्ट मेडिसिन है वो हल्दी है तीसरी बेस्ट मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की च किश्मिश है पाच भी मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की दाल चीनी है मुनक्का अलग है किश्मिश अलग है फिर से बदाह देता हूं सबसे अच्छी दवा है अध्रत है दूसरी हल्दी है तीसरा चूना है चौती दाल चीनी है फिर किश्विश है और इसमें आप मेथिदाना भी यूज कर सकते हैं इतनी दवाएं हमारे रसोही में हैं सर्दी खासी जुकाम के लिए और इसके साथ कुछ कॉप्लीमेंटरी मेडिसिन है जो मेर मेडिसिन के साथ मिक्स करके यूज करते है वो है काली मिर्च तो इसी का पत् उसमें से एक है काली बिर्ची अब इनको यूज कैसे करना है यूज करने का अधरक है उसका रस निकाल लीजिए अधरक रस को निकाल लीजिए और इसमें थोड़ा शहद मिलाके हल्का गरम करके पी लीजिए ये एक तरीका दूसरा तरीका है अधरक का रस निकाल लीजिए उसमें तुलसी का रस मिला लीजिए और हलका गरम करके शहद मिलाके ले लीजिए वो दूसरा तरीका गरम करने के बाद ही शहद मिलता है शहद मिलाके कोई चीज गरम नहीं कर सकते अगर शहद नहीं है तो गोड़ ले लीजे गोड़ भी चलेगा अग्डोज कितना लेना है एक पार में एक चमच से जाज़ा नहीं सम बिलाकर एक चमच अब आप खुद डिसाइड कर लेना सम मिलाके एक चमच अद्रक का रस तुलसी का रस और शहद टीमों मिलाके एक चमच सुबह सुबह ले लीजे खाली पेट बहुत अच्छा है एक बार दुपार को भी ले सकते हैं पर शाम को ये तीम बार ली जा सकते हैं जो लाट कर दूसरा कोई कारें को सकते हैं इसी तरह से सभी खासी जुकाम में हल्बी का इस्तेमाल कर सकते हैं हल्बी को सबसे अच्छा तरीका है खाने का दूद में मिलाके जो हजारों साल से इस देश में इस्तेमाल हो रहा है दूद में मिलाके और मिला कि इसको बॉई करना पड़ता है दूद को उसका असर आता है दूसरा तरीका है कि अगर दूद उपलत नहीं नहीं कोशिश करिए हो जाए तो अगर किसी कारण से दूद नहीं ले सकते या दूद उपलत नहीं है तो पानी में बॉइल किया जाता है और यह जा सकता है दोगे तो हाथ नू पीकिन दाशामासि को साथि तो सर्दी आज़ा में हल्दी है पानी में ले सकते हैं और मात्रा हमेशा चौथाई चमच सर्दी खासी जुकांग इससे जादा कच्छी हल्दी मिल जा तो और भी अच्छा छोटे टुपड़े करके दूप में बॉइल कर लीजिए और इसी हल्दी को और एक बीमारी में इस्तेमाल कर सके हैं आप टॉंसलाइटिस पच्छों की जो बीमारी है न टॉंसले उसमें इसको इस्तेमाल कर सके हैं टॉंसल इजसे डेस्ट में इस्तुटत वेस्ट सेम्सलाइटिस की टॉंसलाइटिस मि अक्सर जब भी बच्छों को होगा आप बॉक्टर के साज़ को एक इपने कहेगा उप्रेशन करा तो काटके न कर दो और यह दूसरा टॉंसलाइटिस के लिए यह दोनों ही अगर आपने निकलवा दिये तो फिर भगवान भी आपकी मदद नहीं कर सकता यह जान दिए एक बार बच्चे का अपने अपरेशन करा दिया और कट के निकल गया फिर जिंदगी बार उसको ना कोई दवा काम इसलिए यह गलती कभी मत करीए अपने बच्चों कि सरे or डॉंसलाइटिस के केसमें भी इसी अपनी को इस्तिमाल सब्सक्स तरीस का इतन लेगा और मुछ जगा करें आपके द vacation हो तो हलडी को सीधा करनाए ना दूद में ना पाड़ी में सीज़े हल्दी इस्तेमाल करनी है कैसे चमच में हल्दी बढ़ लिया और मुझ इतना खुल सकता है उसमें अंदर ले जाके चमच छोड़ देजे डाल दीजे फिर लार के साथ मही के यह अंदर उतरी एक हफते में तीन दिन भी आपने कर दिया तो चौते दिन से उस बच्चे इस दिन महिना दो महिना तो आप उसी तरह से दूज में लीजे जिए पैनी मिश्री दे दीजे चल जाएगा सिद्धी नहीं पानी नहीं पिना है वो लार के साथ अंदर जाएगा पानी उनको गंटे पर कट नहीं देना और इसमें थोड़ा एक और दूसरी विमारी इसी से जुड़ी throat infection गले में खराश हो गई और गले में किसी तरह का infection है गला बैठ गया है तकलीफ ऐसी है पानी भी पीने के तकलीफ हो रही है आपकी लार में गली में भी तकलीफ हो रही है इस तरह का infection है अवाज भारी हो गई है यही हल्दी इस्तेमारी करना है दूद में घी के साथ हल्दी दूद और घी घी माने कालिका हल्दी दूद और घी एक किलास दूद रहेगा चौधाई चमच हल्दी रहेगी एक चमच घी रहेगा ये दिनों को निक्स करके बाई करना है बाई करके खूब गरम गरम चाई की तरह से की शाब कोई काफी रेच आए है जी फिर से रिपीर करता हूँ एक किलास दूद चौधाई चमच हल्दी एक चमच घी घी माने कायता इसको एक दूसरे में मिलाके खूब बाई करिये और इतना गरम हो चाय जैसा और चुस्कियां ले के पीना सिप करके नई नुकसान तो कुछ बिए अच्छा बला भी पी सकता बस मात्रा हल्दी की थोड़ी कम कर दिए चुगर डाव है इसको शुगर? है जी शुगर माने चीनी में चीनी को तो विदा कर दिजा आप थोड़ा बुरबुर ले लिया तो चलेगा चीनी तो छोड़ी दीजा तो भी निकल जाएगा थोड़े दिल लगाथा लेना पोड़ेगा पांचे दिन उसमें निकल जाएगा और जुगाम के लिए मैं और एक दावा बता चुगा हूँ जो पहले से आपको मालूम है चुना चुने को इसी तरह से जैसे बताया हुआ है आप यूज़ कर लीजे तो जुगाम ठीक कर देगा